टीवी का कॉंट्रोवर्शल शो बिग बॉस एटीम इंदिनों काफी सुर्ख्याबटो रहा है। दिगविजे राठी की दोस्ती। दिगविजे राठी ने हाली में शो में रजजद दलाल की फैमली को लेकर एक बड़ा खुलासा किया था। अब उनके इस दावे पर एलविश यादव के दोस्त लवकेश कटारिया का बयान सामने आया है। चलिए आपको बताते हैं कि क्या है पूरा मामला। लवकेश कटारिया ने अपने ब्लॉग में फैन से कहा कि भाई मुझे दोगले लोगों के बारे में बात करते हुए बड़ा मजा आता है। तो जो बिग बॉस के घर के अंदर एक नए कंटेस्टन गए थे जिसे रजजद दलाल अपना भाई मान रहा था वो घर के अंदर रजजद की फैमली के बारे में बाते कर रहा है उसे मैडल के बारे में कह रहा है अरे तुझे पता है क्या कि कौन किसके पास रह पा रहा है या फिर नहीं फिर कह रहा है कि मेरे दोस्त के साथ कशिश कपूर ने गलत किया इस जैसे शक्त के साथ ऐसा ही होन चाहिए हाली में शो में दिग्विजे राठी और रजद दलाल की दोस्ती को नजर लग गई है शो में अब दिग्विजे करणवीर के साथ नजर आ रहे हैं और रजद दलाल पर एक के बाद एक हमले कर रहे हैं दिग्विजे राठी ने शो में बातचीत करते हुए खुलासा कि रजत दलाल अपने परिवार के साथ नहीं रहता है वह गुजरात में रहता है क्योंकि उसे लगतार धम क्या मिलती हैं दिग्विजे की इस बात पर शिल्पा ने कहा कि आप रजत से अपना मामला सुल्जा क्यों नहीं लेते वह आपका काफी अच्छा दोस्त है इस पर दि यूजर ने इस पर कमेंट करते हुए कहा रजत करे तो गेप दिग्विजे करे तो दोगला वाव वही एक यूजर ने लिखा ओए भाई रजत वॉस फर्स बैक विचिंग अबाउट दिग्विजे सो वॉस दस शो एंड ब्रेक हियर वही एक यूजर ने लिखा हैस्टेक दिग्विजे is very clear and real person तो वही एक यूजर ने लव कटारिया को भी अपने दिन क्या दिलाए और इसने कमेंट किया आपने भी तो विशाल के साथ किया था थपड़ पड़वा दिये थे वही एक यूजर ने लिखा भाई तू जब था तो तेरे से बड़ा दोगला तो कोई नहीं था तो वही एक यूजर ने कहा look who's talking तुम ना ही बोलो तो better है और तुम लोगों को रजत की दोगले पंती नहीं नज़र आती न नेगटिव पीपल वेल अपकेश कटारिये कि इस वयान पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रू बताएं फिलाल हमार इ दुलिए